मेरा नाम राम्री सिंग है, बेसिकली मैं यूपी अलिगर से बिलोंग करता हूँ एसली प्यस में आने से पहले, मैं ऐसा नहीं था मेरा जन्म एक नॉर्मन परिवार में, एक किसान के घर में हुआ था हम पात भाई हैं, मैं सबसे छोटा हूँ और वहाँ पर 12 करने के बाद एकी चीट थी के बेटा, जल्दी से कोई जॉब की तलास करो और परमात्मा की बड़ी महरवानी हुई, कि मुझे भारतिय सैनाओं में जॉब करने का मोका मिला जिस बर्दी को पहन कर, हर इंसान इत्रा आता है, उस बर्दी को पहन कर गे, मैं भी बहुत खुश हुआ था और आज भी होता हूँ, क्योंकि दोस्तों, इंडियन आर्मी में थंडे खून की जरुवत नहीं होती, गरम खून की जरुवत होती है और मैं नौकरी कर रहा था, नौकरी करते करते लगवग, 14 से 15 साल हो गए थे, जिन्दगी बहुत बढ़िया खुजर रही थी, मुझे नहीं पता था, इसके अलग भी कोई दुनिया होती है लेकिन धन्यवाद करना चाहूँगा उस व्यक्ती का, जिस व्यक्ती ने मेरी मुलाकात एक ऐसे इंसान से करा दी, जो आज मेरे ही नहीं, मैं तो अपनी जिन्दगी का साक्षात भगवान मानता हूं, लेकिन आज पता नहीं कितनों के भाग विदाता हैं, कितनों की कंपनी के CEO and MD, Mr. Sanjeev Kumaasar, एक बाद जोटात तालियां, दोच्तों मुझे अच्छी तरह याद है, पठान कोट में मुझे एक प्लान दिया गया था, काभी पहले की बात है, उसके बाद उस कंपनी को हमने कुछ दिन किया, लेकिन वही होता है, कि जहां पर हम जो चाहते थ वो मिला नहीं, हम कमजोर नहीं थे, लेकिन हमें जो चीज दे जा रही थी, वो थी नहीं, जिसे हम बेच सकें, और हमने डिसीजन लिया, और वहां से हमरे कुट किया, आने वाले समय में दो-तीन साल इंतिजार किया, और जब एसली प्यस वेलनेस का जनम हुआ, तो मुझे एसली प्यस में आने का मौका मिला, और दो तो, मैं बिलकुल लगवक नेगेटिव हो चुका था, कि मुझे डारेक सलिंग नहीं करनी है, और सर ने सिर्म मुझे समझाया, कि बेटा, या तु इसे करता है, तो तेरी जिंदगी क्या हो सकती है, वो मुझे एक पेपर बस समझ आया था, मैंने कहा, सर मेरे पाद तो समय नहीं है, आर्मी में नोकरी कर रहा हूं, सर ने कहा, बेटा, दो घंटे जिंदगी के लगा दिये, तो अगले तीन साल में, तेरा घर बदल सकता, गाड़ी बदल सकती है, बच्चों की अजूकेशन, इस्कूल बदल सकता है, जब म आर्मी में रहते हुए, फट जनवरी 2015 से मैंने इस काम को सुरू किया, दो तो, अठारे महीने, एजे पार्ट टाइम, मैंने इस काम को किया, पार्ट टाइम करते हुए, अठारे महीने में मेरी इनकम यहां से लगबक 18 लाक रुपे थी, फट तक है 2016 को मैंने आर्मी को छोड़ा, और आज लगबक पांच साल, साड़े पांच साल होने जा रहा है, मुझे करते हुए फुल टाइम एजे केरियर, और ये साड़े पांच साल की जो इनकम है, वो आपको अभी मैडम ने बता दी थी, के लगबक 14 करोड रुपे आपका ये भाई S.L.P.S. वेलनेस से कमा चुपा है, लेकिन दोस्तों, ये जरनी इतनी आसान नहीं थी, जब काम करना शुरू किया, आज के लोग कहते हैं, अरे सर आप तो पहले आगए, तो बड़े बन गए, नहीं, हम पहले आई थे, तो बहुत मुश्किल है थी, आपको कोई मुश्किल नहीं है, हम तो जब किसी के पार प्लान लेने जाते थे, तो पूता था, भाई, कब कमपनी खुली है, मिनकी भाई, एक महिना हुआ है, बोला भाग जाएगी, मन तो करता था, बेटा, बच्चे पैदा मत करना, तेरी बेते थे, क्या वो आज प्रधान मंतरी नहीं है, है या नहीं है, दोस्तों किसी के पार प्लान लेके जाते थे, लोग पूछते थे, कौन सा प्रोडक्ट है, हम बताते थे, और्थोडोग, इम्मुनोडोग, कही कही तो ये बोलते थे, कुत्ते बेश्ते हो, क्या, डौग था, माम जैज सर को कई बार कोल करके पूछा, सर ये क्या है, सर ने कहा, बेटा, डौग का मतलब कुत्ता नहीं होता, डौग का, सौट फोर्म डौक्टर की डौग होता है, हमें नैट वरकर के बाद जाओ, ऐसे पैर पैर रखे बाद करते हैं, क्या लाया है, मिना कहीं सर, एक कमपनी लाया हूँ, कोई करोड़पती है, मिरीके सद्धाइजार का चेक, अभी तो मेरा ही बना है। कि वेटा पांक साल कर ग्रोण पती बन जाता है तो मेरे पास आना मेरा भी मन कणता था कहां पैदूँ पांक साल बाथ पांसाल बाद मैं तेरे बास आऊंगा तु टिकेट लेकर मुझे मिल ले आएगा बेटा नहीं तरह पास नहीं आऊंगा आज ए जर्णी को जब कर रहे थे लोगों ने बड़े बड़े नाम दिये बड़ा नौकरी कर रहा है अच्छी खासी अरे क्यूं पागल हो गया है आज मुझे वो सब द्याद आता है अरे मेरे पागल बनने से यद किसी मा के घुटने ठीक हो सकते हैं मेरे पागल बनने से किसी की सुगर ठीक हो सकती है मेरे पागल बनने से किसी घर में खुशी आ सकती है मेरे पागल बनने से कोई करोपती बन सकता है मेरे पागल बनने से किसी घर में जैगवार आ सकती है तो यास आए में पागल ऐसा भागल बनना चाहिए और नहीं बनना चाहिए और बनना चाहिए और मैं वादा करता हूँ आप से आप जितने भी लोग बैटे हैं मेरी एक बात सुनके जाना करोड़ पती ना बनो तो मुझे बताना दोतो एसलीप्यस में ऐसे ही कोई नहीं आता एसलीप्यस में वो लोग आते हैं जिनके साथ जन्मों के पुन्डे जुड़ते हैं वो इंसान एसलीप्यस वेलनेस में जोइनिंग लगाता है क्यों क्योंकि मैं एक ऐसे परिवास से बिलोंग करता हूं और आप भी करते हैं जहां पर हमारे बारे में कोई करोड़ पती बनने की कलपना नहीं कर सकता यस आवाद नहीं आ रही कलपना नहीं कर सकता मेरा गाओं घर सहर मिलके भी यह नहीं सोता कि यह करोड़ोपती बन जाएगा यस या नो लेकिन दोस्तों आज ऐसा नहीं है कि लोगों ने पैसे नहीं कमाए बड़े बड़े लोग बड़े-बड़े क्रिकेटर, बड़े-बड़े बॉलीवुड वाले करोड़ों अरवा रुपे कमाते हैं, हम भी जानते हैं, लेकिन वो इंडूजल अचीनमेंट होती है, उन्होंने अपने लिए कमाया, दौनी ने अरवा रुपे कमाये, जारकंड के बच्चों के लिए कु लेकिन दोस्तों, आज यहां पर मैं करोड़ों पती बना, मैंने यहां से 14 करोड़ों कमाये, मैंने अकेले नहीं कमाये, मेरे साथ आज हिंदुस्तान में लगबग 100-500 करोड़ों पताने कितने लगपती हैं, यह तागत हैं, ऐसलिप यस्वेलनेंस की, यहांनों, और हिंदुस्तान की कुछ बातें बताना चाहूंगा, आज हमारे समाज में एक बीमारी डाली हुई है, का जो इंसान पढ़ेगा, वही बड़ा बनेगा, कहते थे, पढ़ोगे, लिखोगे, तो बनोगे, नवाब, खेलोगे, कूदोगे, तो बनोगे, यहांनो, आज यह सही है, आज मुझे ऐसा लगता है, कि खेलने कूदने वाले ज्यादा बड़े बनने हैं, पड़े लिखे, कम बनने हैं, यहांनो, आपको ही बता देता हूँ, हिंदुस्तान में, जितने भी कोचिक सेंटर चलते हैं, उनमें 75% से उपर वाले बच्चों को लिया जाता है, यहांनो, यानि टैलेंटर लोगों को लेते हैं, हमारे जैसे 33% वालों को नहीं लेते हैं, और फीच क्या होती है, एक लाग, दो लाग, तीन लाग, चाल लाग, यहांनो, दो तो, पचास लाग बच्चे फुरे हिंदुस्तान में कोचिंग सेंटर लेते हैं, वो टीचर चोड़ो, उनके घरवाले चोड़ो, भगवान भी पढ़ाने आ जाए, तब भी, दसजा से जादा सेलेक्शन नहीं किरा सकता, क्योंकि वैकेंसी नहीं है, यहांनो, और जब उनका न नम्बर आता है, अखबार के पहले पेर भड़ देते हैं, होडिक लगा देते, बोर्ड लगा देते हैं, जुलूस निकाल देते हैं, लेकिन, अभी नम्मर ही आया है, सेलरी नहीं हाई, यहांनो, अभी पांच साल बाप के पैसे और खर्च कराएगा, यह पढ़ाई करेगा तो लेकिन जिस कोचिंग सेंटर में आप बैठे हैं जिसका नाम है फाइटर सक्सेस सिटम जिसको जून 2015 में संजीव संदे बनाया था इसे ओल ओवर इंडिया में चलाते हैं हमारे सबके गुरू टॉप लीडर मिस्टर अनल कुणी सर इनके लिए एक पर जोड़ता तालिया यह फाइटर सक्सेस सिटम कि सलेक्षिन नहीं कराता है पहले पहले पहला करोड़ो पती निकालने में कैवल एक से तेर साल का वक्त लगा था और आग आज फाइटर सक्सेस सिटम साथ साल का व마 बच्चा के वलता सा Fellokat आज का रजल्ट बता रहा हूँ आज वाइटा सक्सेस सिटम हर वीक में 65 से 70 लगपती और 3 करोड़ पती बैदा करता है 3 करोड़ पती यह श्यानो दोस्तो अब आप बताओ साथ साल के बच्चे का यह रजल्ट है जे दिन 18 साल का होगा फोटो लेके जाना आप सब जे दिन 18 साल का होगा हमारे साथ 18 मां वड़े सैलिवरेशन करना और हमारे साथ बने रहना छोड़ के मत जाना यह तो हमारे साथ बने रहे तो मैं वादा करता हूँ यह जितने भी मुझे सुन्ने हैं देख रहे हैं या कलपना कर रहे हैं कारेंटी देता हूँ जद दिना ठारमा वड़े मना और आप हमारे साथ हुए हर एक कैकाउंट में ददस करोड रुपे होंगे कम से गव थैंक यू सो मद आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद शुक्रिया